हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे सेहत से भरपूर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी। ये नाश्ता है दोस्तों, आप इसको चाहे बच्चों के टिफ़िन में बांधिए या सुबह सुबह मॉर्निंग में बच्चों को बना के दीजिए या बड़ों को दीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और इसको खाने के बाद आपको बिल्कुल भी चार घंटे तक बिल्कुल भूख नहीं लगेगी दोस्तों। इसका बनाना बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो आलू ले लिए हैं, कच्चे आलू हमने लिए हैं। और ये जो नाश्ता हमने बनाया है ये गेहूं के आटे का नाश्ता है दोस्तों। दो आलू हमने छील कर रख दिया था, पानी में भिगो करके रख दिया था। और अब हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। दोनों आलू हमको कद्दूकस कर लेने हैं। थोड़ा सा पतला कद्दूकस ही आप लीजिए, अगर मोटा कद्दूकस लेंगे तो ये थोड़ा पकने में दिक्कत करेगा, तो इसलिए हमने बहुत छोटा वाला कद्दूकस लिया है। यहाँ पर हमने अदरक का आधा इंच का टुकड़ा ले लिया है, जिसको अभी हम कद्दूकस कर लेंगे। और इसको कद्दूकस करने के बाद हम इसमें आटा मिलाएंगे। तो यहाँ पर हम गेहूं का आटा मिलाएंगे। एक बड़ा चम्मच हमने गेहूं का आटा ले लिया है और इसी के साथ ही हमें बेसन की भी ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों। यहाँ पर एक चम्मच बड़ा हम बेसन भी ऐड करेंगे। तो एक चम्मच बेसन और एक चम्मच गेहूं के आटे से ही हम इस नाश्ते को बनाकर रेडी करेंगे। और इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच से भी कम थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। काली मिर्च पाउडर आप लोग ज़रूर डालिएगा। लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे हम आधा चम्मच, हल्दी पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, और ये खड़ा हुआ कूटा हुआ मसाला भी हम इसमें डाल देंगे। कुटा हुआ मसाला डालने से इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, तो हमने कुटा हुआ मसाला आधा चम्मच डाल दिया है। और स्वादानुसार हम नमक भी मिला देंगे। और नमक डालने के बाद हम इसको पानी डाल करके इसका गाढ़ा गाढ़ा बैटर बनाकर रेडी कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला हमको बैटर नहीं बनाना है, पानी थोड़ा थोड़ा ही डालना है हमें, क्योंकि अभी हम इसमें कटी हुई हरी सब्जियां भी ऐड करेंगे तो सब्जियों से पानी निकलता है, तो इसलिए हम पानी बहुत संभाल कर डालेंगे और अच्छे से इसको मिला लेंगे। मिलाने के बाद जब ये थोड़ा सा थिक थिक बनकर हमारा बैटर तैयार हो जाएगा तभी हम इसमें हरी सब्जियां भी ऐड करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर हरी मिर्च डाल देंगे कटी हुई, और उसके बाद हमने यहाँ पर आधी गाजर को कद्दूकस किया था तो आधी गाजर हम डाल देंगे। आधा शिमला मिर्च हमने लिया है, यहाँ पर हमने बहुत कम क्वांटिटी ले रखी है, आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। एक प्याज लिया है छोटा और दो पत्ती के करीब हरी धनिया थी तो हमने हरी धनिया भी डाल दिया है। और हरी धनिया डालकर हम इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका बढ़िया सा गाढ़ा गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। और इसको हम थोड़ी देर के लिए रखेंगे, यानी कि 10 मिनट तक हम इसको अच्छे से जब बन जाएगा तो हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे, ताकि ये जो हमारा बैटर बनकर रेडी हुआ है ये अच्छे से फूल जाए। आप चाहें तो इसमें एक पैकेट इनो भी मिला सकते हैं। इनो डाल दीजिए, या तो अगर आपके पास बेकिंग सोडा है तो आप बेकिंग सोडा ले लीजिए। तो ये मैंने आधा चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा ले लिया है और बेकिंग सोडा डालकर हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम तुरंत ही इसको बनाना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि ये हमने यहाँ पर बेकिंग सोडा ऐड किया है तो इसलिए हमको रखना नहीं है। अगर हम इसको रख देंगे तो ये बैटर हमारा ख़राब हो जाएगा। अभी हम तुरंत ही इसको बनाना शुरू करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये पूरा हमारा जो बैटर है अच्छे से बनकर रेडी हो गया है और अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हम गैस पे तवा रख देंगे, तवे पर हम तेल डालेंगे और तेल को हम चारों तरफ़ तवे पर फैला देंगे। जब हमारा ये तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे जीरा और राई डाल देंगे थोड़ी सी। और हमारे पास अगर तिल होंगे, सफ़ेद तिल, तो हम सफ़ेद तिल भी डाल देंगे। अगर आपके पास करी पत्ती है तो आप करी पत्ती भी डाल सकते हैं, इससे स्वाद और अच्छा आएगा। तो मेरे पास करी पत्ती नहीं है तो हम करी पत्ती नहीं ऐड करेंगे। और अब हम इस पे डाल देंगे अपना जो हमारा घोल बनकर तैयार हुआ था गाढ़ा गाढ़ा, वही घोल हम डाल देंगे। और डालने के बाद हम इसको धीमी आंच पे पकाएँगे, बिल्कुल धीमी आंच कर देंगे, बिल्कुल तेज गैस नहीं करेंगे, नहीं तो ये हमारा जो नाश्ता है ये बिल्कुल जल जाएगा। तो इसलिए हम बिल्कुल हल्की गैस पर इसको पकाएँगे। दो मिनट के बाद हम इसको पलट देंगे, क्योंकि धीमी आंच पे ही हम पका रहे हैं इसको, बहुत तेज आंच मत करिएगा, नहीं तो ये ऊपर ऊपर जल जाएगा और नीचे नीचे ये कच्चा रहेगा। तो इसलिए हमने बहुत ही स्लो गैस पे इसको पकाया है। आप लोग देख सकते हैं, आपको उलट पलट के इसी तरह से पकाते रहना है। लगभग पाँच से छः मिनट लगेगा इसको पकने में। और आप चाहें तो इसका पतला घोल भी बना सकते हैं। जब पतला घोल बनाएँगे तो ये जल्दी पकेगा। तो हमारा जो पराठा बन रहा है ये थोड़ा सा मोटा हो गया है, तो इसलिए इसको पकने में टाइम लगेगा। आप चाहें तो इस पर ढक्कन रख कर के भी पका सकते हैं, ढक्कन लगाकर भी ये पकाया जाता है। अभी हम आपको ढक्कन लगाकर भी पकाना सिखाएँगे कि कैसे पकाते हैं ढक्कन लगाकर। आप देख रहे हैं उलट पलट करके हमने इसको पका लिया है और ये पूरी तरह से अंदर बाहर पक चुका है। ऊपर से बहुत ही कुरकुरा बना हुआ है और अंदर से ये सॉफ्ट है। इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे एक एक करके। हमारे जितने भी पराठे रेडी होने वाले हैं हम सारे रेडी कर लेंगे। इसी क्रम से आपको बनाना है। ये नाश्ता खाने में बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारे लोग इसको इवनिंग में बनाना पसंद करते हैं। इवनिंग स्नैक्स के साथ इसको लेते हैं, बहुत अच्छा लगता है। और इसको अगर आप सवेरे सवेरे लेते हैं तो इससे आपका पेट भर जाता है, करीब चार घंटे तक आपको भूख नहीं लगती है। ये हमारा जो नाश्ता है ये फाइबर से भरपूर नाश्ता है।
और बहुत अच्छा है आपकी हेल्थ के लिए भी। तो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने ढक्कन लगा करके भी आपको पका कर दिखा दिया है। तो इस तरह से आप ढक्कन लगा करके भी पका सकते हैं। ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। इसको आप चाहें तो हरी चटनी के साथ खाएं या इमली की चटनी के साथ खाएं या टमाटो सॉस के साथ खाएं या टमाटो केचप के साथ खाएं। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। बच्चे बड़े बहुत ही चाव से इसको खाते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि ऊपर से हमारा करारा बना है और अंदर अंदर बहुत ही सॉफ्ट है। और आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके भी बताइएगा। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। हमारे वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।